आज मैं अपने वीडियो के माध्यम से आपको बताने जा रही हूँ कि तुलसी जी में आपको किस प्रकार से दिया जलाना चाहिए। प्यारे दोस्तों, तुलसी जी में दिया जलाते वक्त हमें विशेष रूप से ये खास ख्याल रखना होगा कि तुलसी जी को किसी भी प्रकार से क्षति ना पहुंचे, इसीलिए आप तुलसी जी के गमले में दिया ना जलाकर तुलसी जी के पास नीचे कुछ चावल के दाने डाल करके वहाँ पर दीप जलाएं, क्योंकि तुलसी जी में जब हम दीपक जलाते हैं तो उसकी तपत से तुलसी जी के पत्ते नुकसान पाते हैं। तुलसी जी को माँ का अवतार माना जाता है, इसीलिए विशेष रूप से साफ स्वच्छता का खास ख्याल रखें। साथ ही इस बात का ध्यान रखें कि जब तुलसी जी में दिया प्रज्वलित करें तो आप स्वच्छ हो, साथ ही कुश के आसन पर आप विराजित हो। और आप जब तुलसी जी में दिया जलाएं तो इसके साथ ही जो जल उन्हें चढ़ाएं उसमें किसी प्रकार की खाद्य सामग्री ना डालें, जैसे कि हम चावल वगैरह या तिल वगैरह डाल देते हैं, वो नहीं डालने चाहिए। पहले जल को अर्पित करें, फिर उसके बाद तुलसी जी को सिंदूर लगाएं और थोड़ी सी हल्दी उनकी जड़ों पर डालें ताकि वो पौधा हमेशा सेफ रहे। इसके बाद आप तुलसी जी के मंत्रों का उच्चारण करें, ओम सुभद्राय नमः, ओम सुभद्राय नमः, या फिर या देवी सर्वभूतेषु लक्ष्मी रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। या फिर आप इस मंत्र का भी जाप कर सकते हैं जब तुलसी जी में जल देते हैं कि तुलसी माता सत की दाता सींचू विरला तेरा, अमर राखियो चूड़ा मेरा, श्री कृष्ण जी का कांधा दीजो, बैकुंठा में वासा दीजो। इस मंत्र का जाप करके आप तुलसी जी के समक्ष विनती करें कि वो आपके घर में सुख शांति और समृद्धि बनाए रखें। तुलसी जी के पौधे को आप अपने आंगन में विराजित करें और उनको आप साक्षात लक्ष्मी का रूप समझ करके उसकी पूजा आराधना करें। साथ ही आप सुबह भी तुलसी जी में दिया प्रज्वलित करें और साथ में दिन छिपे के टाइम भी तुलसी जी में दिया जलाएं। दिया जलाने से आपके घर में सुख शांति और समृद्धि बनी रहेगी और आपके मन में शांति आएगी। साथ ही इस बात का ध्यान रखें कि तुलसी जी में जो दिया जलाएं वो स्थिर होना चाहिए और आप तुलसी जी में जो दीपक जलाएं वो फूल बत्ती का जलाएं। जो बत्ती आप यूज़ कर रहे हैं वो फूल बत्ती होनी चाहिए, ना कि लंबी। और साथ ही इस बात का ध्यान रखें कि गाय के घी का अगर आप दीपक जलाते हैं तो आपके घर में सुख शांति बनी रहेगी।
प्यारे दोस्तों, तुलसी जी के ये थे नियम जो आज हमने आपसे साझा किए। उम्मीद करते हैं कि आप अपने जीवन में तुलसी जी के महत्व को समझते हुए तुलसी जी की पूरी श्रद्धा और भक्ति के साथ आराधना करेंगे।
अरे दोस्तों, अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद।